नमस्कार, मैं हूँ संगीता और स्वागत करते हैं आपका, आपके अपनी रस्वे में आज मैं लेकर आए हूँ ये बरतवाला चीला, आज किलना वरातरी चल रहे हैं अगर हम बनाएंगे ये बरतवाला चीला, तो यहां पर हमें चाहिए ये साबुदाना इसका बनाएंगे आज चीला, तो हमें मीडियम साइज के साबुद दाना लिया है और इसको मैंने दो पानी से दो लिया था और अब हमें इसको भीगा लेंगे इसको हमने ज़्यादा नहीं दोना है जितना हमें इसको दोएंगे इसका इस्टार चे निकलते जाता है, अब हम इसको थोड़ा से विगा लेंगे आर आप इसको पानी निकाले बारिक वाले मिक्सर घ्रइंडर जार में डाल देंगे जिसमें हम पीस उसमें हम इसका फाइन पेश्ट बनालेंगे और इसमें ठोड़ा से पाणी डाला व्याले । Uh उसके लिए हमें दो से तीन गंटा तकी इसको विगाना होगा और चोटे वाला भी ले सकते हैं यहां पर मैंने दो चोटे साइज के लिए एक बॉयल वाला आलू और इनको हमने ग्रेट कर लेना है आप चाहे तो मैसर की सायता से भी हम इसको मैस कर सकते हैं इसमें कोई यहां पर पानी ड़ींव करते हैं अब हमी जो आलो हमने ग्रेट किया था शक्सक टालिंगे यहां पर मैने लिए यह अननम के नमक जो बर्त में खाया जाता है और दही आदी कटोरी दही लिए है अप्षेस वाली दही है एक चम्मज के बरावरे दनिया की पतिया अब इसका अच्छा से पेस्ट बना लेंगे फेट लेंगे इसको और इसका हमने बिल्कुल भी पानी का यूज़ा भी नहीं करना है अब लेंगे याँ पर नारेल के टुकडे और अब हम डालेंगे इसमें दई एक चम्मज दई है और कुछ पुदीन की पतिया फ्रेस आली है और दो हमने याँ पर लिया ये मीर्ची टुकडों में तोड दी थी और याँ पर लिया सेंद नमक फिर से और ये तज्ज़ धनि जितना हमें पानी लगेगा पेश्ट बना लेंगे इसका भी और आप हम निकाल देंगे इसको आप हमें चाहिए तो यहां पर हम थोड़ा से तड़का भी लगा सकते हैं इसमें आप जैसा खाना पसंद करोगे अगर आप जीरा खाते हैं जीरा कतट का लगा दीजिएगा और इसको थोड़ा से मिक्स कर लेंगे और इस तरह के हमें पेश्ट के लिए जाद़ पतला वाला पेश्ट नहीं चाहिए अब यहां पर लेंगे यह कर लिया था यहां पर मैंने चम नहीं लिया है और इतना गीन नहीं लगेगा हमें और हमने इसका थोड़ा टंपरेचर चेक कर लेना है और अब डालेंगे इसमें वेटर उपर से पहले थोड़ा एक छोटा सा बनाएंगे हम और एक बन जाए तो इसके बाद लगाता और बनाते जाएंगे और फिर इसमें अच्छे से बन जाते हैं 2-3 मिनट लगते हैं एक तरफ सेखने में इसको और फिर 2-3 मिनट दूसरी तरफ बी तो दो नों तरफ से हम एक जैसे से शेकिंगे इसको और यह बहुत आसानी से बन भी जाते हैं और अब हम दूसरा बनाएंगे गैस का फ्लेम हमें लोई रखना है और ये बनते जाते हैं और इनको तज्जे तज्जे खाना है जैसे बनते जाते हैं उसके बाद हम अगर इनको थोड़ी देर रखेंगे तो ये चिपक नहीं लग जाते हैं तो बर्त में बनाएए इंचीलो को बस ग्रेस का फ्लेम हमने लोई रखना है यहां पर और आप इसमें काफी चीजें डाल सकते हैं जो आप बर्त में खाते हो और बन के तयार हमारे चीला भी चटनी भी दोनों चीजें और बच्चे भी बहुत पसंद करते हैं इनको और अगर आप भी खीचरी और खीर खाखा के ठाक चुके हो तो इस तरह का चीला आप जरूर से ट्राइ कीजेगा और जैदी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज इसे लाइक दीजेगा और चैनल को भी सब्सक्राइब कीजेगा साथ में बैलाकन भी जरूर से दबाएगा त य्दिया बोगाओ यहाओ से बढ़िए तो यहाओ लाइजाओ निरूर में पीचिए ओपार भी सब्सक्राइब को धाक्न भी से तो इस अब्सक्राइब कर दो ले दो खेड़ एकादाना अच्छी हाओ रखागा पार खिफ्श्वध कर्वाद के पाको बादाब कर दो खो